स्वागत है नववर्ष में व्यूवर्ज आईए जानते हैं आप मितुन राशी वालों का 2021 ग्रहों की गोचिरिय विशलेशन के अनुसार संक्षिप्त में किस प्रकार जा सकता है मैं कहना चाओंगा व्यूवर्ज मितुन राशी वालों के लिए 2020 बहुत खराब था राहू का उनके राशी के उपर यात्रा करना एक बहुत ही खराब सयोग था ना केवल उनके लिए पूरे विश्व के लिए मितुन राशी पर राहू का यात्रा एक संक्षिप्त में पूर्ण स्थिती को जनम दे रही थी जिससे 2020-23 सितंबर को निजात आपको मिल चुका है और पूरे विश्व को भी उससे निजात मिल चुका है हाँ मैं कोरोना संक्षिप्त के बारे में बोल रहा था ये कोरोना भी रहू का मितुन राशी में और केतु का धनु राशी में यात्रा करने के कारण उत्मन हुआ था जब जब रहुकेतु ने मितुन और धनों में यात्रा किया, पूरे विश्व में कुछ इस प्रकार की महामारी, युद या दुरगटनाएं हुई जिसने पूरे विश्व के इतियास के पन्नों को बदल डाला। आपको काफी रहात मिल चुकी है, आपके लिए नियावर्ष, मध्यम, फल दायक रहने वाला है। विश्लेशन बतलाता है, जनम राशी से शनी का गोचर, अस्टम भाव, एट हाउस में रहेगा, जो की शुब फल प्रत नहीं कहा जा सकता, ब्रगु समिता, चिंतामनी चमतकार, जातक परिजात, सभी जोतिशिये प्राचिन ग्रंतों में वढ़नेता है। ये अस्टम ढईया का गोचर है, जहां तक ब्रस्पती का ब्रश्न है, तो वो भी अस्टम एवं नवम भाव में गोचरत है। तो ये वर्ष शुप फल दायक है, स्वास्त के संबन्द में सतर्टा रखनी का अवशकता है, इस मामले में लापरवाई नहीं करनी चाहिए। सदय विशिशग्य डॉक्टर को दिखाना चाहिए, वहन आदी चलाते समें भी साबदानी रखें, दीरकालिक रोगों में भी थोड़ी साबदानी रखनी चाहिए। मोटी तोर पर आपको ग्रहों का पक्ष है स्वास्त में, पिछले वर्ष जो नहीं था। कैसी बीमारी हो, आप उसमें ठीक होकर आ जाएंगे। जहां तक आर्थिक डिस्टी का संब्ध है, आर्थिक डिस्टी से भी यह वर्ष मध्यम फलप्रद बना रहेगा। एक और जहां आये में बादा संब्धित योग भी बन रहे हैं, वह दूसरी और खर्चों में विर्दी होने से अधिक होने से आर्थिक स्थिती प्रभावित हो सकती है। बचत एवं संचित धन में कमी होने की संभाबना भी है। जोकिमपून धन निवेश से बचना चीए, एप्रिल से सितंबर महा के मद्य उक्त अशुप फलों में कमी का अनुभव होगा। नौकरी पेशा के लिए वर्ष मुश्रित फल दायक है, इस वर्ष ट्रांसफर आदी की आशंका बनी रहेगी। तनाफ का अनुभव होते रहेगा, इस वर्ष योजनों के अधिक्ता रह सकती है। धन निविश नहीं करना चीए, साथी अपने साजेधारी, कार्मिक एवं सप्रायरों के साथ व्यभार करते समय अच्छे संबंद बनाया रखना चीए। क्योंकि इस गोचेरी व्यवदी में आपके संबंद प्रभावित हो सकते हैं। ये व्यवर्स एक गोचेरी विशलेशन है, दोनों ही पक्ष अच्छा और बुरा। इसको आपके कुंडली की मादशा, ग्रों की स्थिती को मिला कर देखना है। यदि आपके मादशा बहुत अच्छी चल रही है, ग्रों की स्थिती भी अच्छी है, तो आपको अशुब फल कम और शुब फल ज्यादा मिलेंगे। काफी कुछ दशाओं पर नर्वर करता है, तो लेगिन जो एक रुझान है, विश्लेशना अत्मक वो मैंने आपको बता दिया। और भी विस्तार में जाना चाते हैं, तो मैंने एक वीडियो अपलोड किया है, कुछ समय पहले, मितन राशिवानों के लिए उसको आप देख सकते हैं। धन्यवाद, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, ज़ली मिलता हूँ, निया वर्ष मंगलमा ही हो आपके लिए।